तमिल नाड उप्रकरण पर हम लोगों के उपर यानि टाइम्स ओफ आयोध्या के एक वीडियो पर बिहार पुलिस ने अफ़ाईयार कर दिया है तो बिहार पुलिस से मेरा एगो सवाल है कि जिन डिजिटल मीडिया के पत्रकारों पर आप लोगों ने फाईयार किया है और जिन से हमें पता चला है हमें तो भाई डारेक्टली पता नहीं चला हमें तो किसी अख़बार किसी न्यूज के माध्यम से पता चला है कि तमिल नाड में जो है इस तरीके से बिहार के लोगों को भगाया जा रहा है तो इन लोगों पर आप लोग फाई यार कप कीजिएगा जिन लोगों ने हमसे पहले ख़बर दिखाने का प्रयास किया था हम छोटों ही मचलियों को क्यों टार्गेट किया जा रहे है बिहार में छपरा कांड हो गया इसके बाद जो है ये तमिल नाड प्रक्राण हो गया हमारे समवैधानिक अधिकारों का हनन है क्या आप सत्ता से सवाल पूछना जो है जुल्म है क्या आप हम भारत में समविधान में आजाद नहीं है क्या क्या हम गुलाम हो गए है क्या क्या सवाल पूछने पर आप लोगों के उपर फाई यार कर दिया जाएगा क्या मनिश कस करते हैं कि हम लोग सत्ता की यार में इसके बाद प्रसासन के दम पर अपने मन मुताबिक मनमोजी करें और कोई हमसे सवाल पूछने वाला पैदा नहों और अगर कोई सवाल पूछे का तो हम लोग उसको दबा देंगे और यही कारण है कि तमिल प्रक्रण पर आप लोगों ने सत्ता का धरक जमा कर तमाम डिश्टल मीडिया के पत्रकारों पर अपाई आर करने का प्रास किया है अगर आपके अंदर है दम तो इन अख़बारों के ऊपर कीजिके ना हिंदुस्तान के उपर कीजिये न जो दो तारिक को दो मर्च को दो नेर ऽेटlü से । अबताक्त के न तर्ट प्रत प्रयास चाहिए कि बहार विश्चार जा रहा है इनलों के उपर iW 옆 कं कि झिएगा उन नेताओं के उपर F.I.R कीजिए जो लोग हम लोगों से पहले tweet करके हम लोगों को बताने का प्रयास किये और जब हम तक ख़बर पहुँछि तब ही हम लोगों ने सवाल पूँचने का प्रयास किया क्या आजाद देस में सवाल क्या तो संवाल को सवाल पूछ रहे हैं हम लोगों को जानकारी मिली किर्करी नहीं उगी उनके जाज करने के बजाए आप लोग एभाई यार कर रहे हैं कि कहीन लोगों की आवाद दबा दे इसलिए हमारी सरकार की किरकरी नहीं होगी अरे सक्य को सभीकर ये आप लोग कब तक लोगों को विएर के लोगों को ठखने का प्यास किजिएगा F.I.R. से हम लोगों की आवाज दबाने का प्यास कर रहे हैं न सर तो आप F.I.R. कीजिए हमको मानिय न्यायले पर भरोसा है हम उतनी तीब ब्रिगती से और प्रखरता और निखरता के साथ बिहार के लोगों की आवाज बनने का प्यास करेंगे अगर आजाद देश में अपने समवैदानिक अधिकारों का पालन करना गलत है तो सत्ता का हनक दिखा कर F.I.R. करना भी गलत है किस आधार पर F.I.R. कर दिया आप लोगों हमको समझ में नहीं आ रहा है बताए जड़ा इन लोगों के उपर F.I.R. कीजे न आप लोग यह देखे साथ साथ लाल लाल सब्दों में लिका है बिहार प्रावासी बिहारी ओपर हमला हम लोगों ने इनको देखकर खबर चलाया ठीक है आप लोग आज मर्मानी कर लीजिए सत्ता की धनक जमा लीजिए लेकिन सत्य छुप नहीं सकता है आज नहीं कल तो सत्य जरूर साप निकल कर सामने आएगा और पता लगेगा कि मनीश का सेफ गलत है या रभी बहत गलत है या प्रास्नी उॉप कर लाखेत तीवारी गलत लमा अंब्स इसलों पे और nessa नो पर देखेना सरकार और पक्ष협द के लोग जा-कर देखें कि किस तरीके से जान्वर की तरह यहां बिहार से प्लाइन कर रहे हैं मजदूर दिल्ली पंजाब हरियाना तमिलाडू चे नहीं यहां से कैसे जाने पर मजबूर है जा कर देखे खुद पता चलियागा आप लोगों को भी और एफाई यार हुआ है कल होली और तीस्तिवाली और दीपावली पर भी घर नहीं गए ब बिहार के लोगों की समस्याओं को दिखाने का और बताने का प्यास कि और आज भी ग्राउंड पर बिहार के अंदर रहकर बिहार के लोगों की आवाज बताने और दिखाने का प्यास कर रहा हूं और जरूरत पड़ी तो मानने न्यायाले के सामने जो है इन तमाम बातों का बात भी रखी जाएगी, हमें मानने न्यायाले पर भरूसा है, बाकि इतना समझे कि हम लोगों को डराने का प्रैस किया जा रहा है और इस मुहीम में, इस लड़ाई में आप लोगों के साथ की हमें जरूरत है, जरा सोचे कि प्रिंट मीडिया, इलेक्रिक मीडिया सरकार के कह पर खबर दिखाते हैं, जो सरकार कहेंगी, वहीं चलाएंगे, लेकिन हम लोग आजादी के साथ बिहार के गरीम मद्दूर पिसला किसान की आवाज बनने का प्रैस करते हैं, तो हम लोगों की आवाज अब दबाने का प्रैस किया जानते हैं, कि सरकार के नाग में हम लोगो बन रही है आप रणनीत बनाएए हमें दबाने की कुचलने की भगाने की केस करने की अफायार करने की लेकिन हम रणनीत बनाएंगे बिहार के भविस्य को उज्वल बनाने की हम रणनीत बनाएंगे बिहार के बिहारियों के मजदूरों की बात करने की हम रणनीत बनाएंगे क एक ह़ार के लोगों का तलमाराश्ट और धिल्ली के बिहार醋 को प्रताडिक किया जाता है आप हजार को कोई हवैं वहहार्च पना है तो अब लोगों का प्रेंट की जरूर्ट पसदै ठीक कीitude गए कि आज आगर हमारी आवाज को दबा दिया गया म कि लोग के सवाल पूछ रहें सिस्टम की काली करतूतों को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं वो बैठ जाएंगे उठने से पहले इसलिए सोची समझी कि इन लोगों की आवाज को दबाया जाए तो इन लोगों को देखकर चलने वाले तमाम जो छोटे-चोटे बड़े-बड़े डिस्चली के पत्रकार हैं वो लोग आप जो है कहीं कहीं डर जाएंगे दम है तो बड़ी मचलियों को पकड़िये ना जो बिहार में ट्विट के माध्यम से तमिलनाट तकरण की जानकारी दे रहे थे बड़े अकबारों ने मुहीम चलाई उन लोगों को पकड़िये ना हम तुसरा छोटी मचलिया हमको पकड़ रहे हैं आप लोग हमारे उपर थिए ठीक है ठीक है हम लोग नहीं आगे जितने पत्रकारों पर फायार हुए उन सभी लोगों को बिहार को कि पता चले कि सरकार से सवाल तो किस आदार पर आप लोग ने FIR कर दिया और अगर हम गुलाम हैं तो ठीक है FIR जाये जाये अभी विग्त्री की आजादी है ना बोलने की आजादी है ना सवाल पूछने की आजादी है ना उसका हनन आप लोगों क्यों कर रहे हैं सर आप। लोग स्वाल पूझ रहीं हैं और क्धिया जरूड़ के लोगों को मूर खबराने का हम प्रयास किया गुदंगां में जाकर आवबज उठाते सरकारों तक बात पहुती हो सरकार कि किरकरी होती है, इसले सरकार नहीं चाती है, हम लोग आवाज उठाइज लिए फाई यार करके हम लोगों को डराया जा रहा है, आप डरा लीजिए, लेकिन हम डरेंगे नहीं, हमको मानिये न्यायाल है, मानिये कोट पर भरोसा है, और हम सुप्रीम कोट तक इस बाग को करते हैं, और ये लोग आप पेचा करते हैं, यार, कि आप लोग इनके साथ गड़ुक के घड़ी में खड़े हो, हम लोग आप पेचा करते हैं, कि हम लोगों के उपर अगर कोई मुसीबात आए, तो हम लोग आपके उपर हरदम खड़े रहते हैं, तो आप लोग भी हमारे पर हमारे साथ खड़े रहने का प्यास किजिए बाकि इस वीडियो को सेयर करके सत्ता तक पहुचाने का प्यास किजिए धन्यबाद जहिन